हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं इस डिज़ाइन के बारे में हम आपसे डिस्कस करेंगे। ये फ्रेंड्स हमारे पास आज डिज़ाइन रहेगा। ये फ्रेंड्स जो डिज़ाइन है इसका जो ग्राउंड फ्लोर है, ग्राउंड फ्लोर पे ये हमारे पास टू बी एच के का ये हमारा डिज़ाइन रहेगा। और इसका जो फर्स्ट फ्लोर है और सेकंड फ्लोर है, फर्स्ट फ्लोर पे और सेकंड फ्लोर पे दोनों ही फ्लोर पे थ्री बी एच के का ये हमारा डिज़ाइन है। 28 फीट बाई 40 फीट में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। मीन्स कि इसका जो फ्रंट रहेगा वो हमारे पास 28 फीट का रहेगा और जो हमारे पास इसकी गहराई है वो हमारे पास इसकी 40 फीट की रहेगी, मीन्स की 40 फीट की रहेगी। और इस डिज़ाइन के फ्रंट में और लेफ्ट में टू साइड में रोड रहेगा और टू साइड में ये पूरी तरीके से बंद है। तो इसी डिज़ाइन के बारे में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारे पास इसका थ्री डी मॉडल रहेगा, ये हमारे पास इसका थ्री डी मॉडल है और ये हमारे पास इसका नक्शा रहेगा जो कि इसके ग्राउंड फ्लोर का, फर्स्ट फ्लोर का और सेकंड फ्लोर का ये हमारे पास इसका नक्शा है। तो इसमें आप देखेंगे अच्छे से विजुलाइज कर सकते हैं कि हमारे पास इसका जो फ्रंट है ये हमारे पास इसका 28 फीट का इसका फ्रंट है और यदि गहराई की बात करें तो 40 फीट की हमारे पास ये गहराई रहेगी। फ्रंट में यहाँ पर हमारा रोड रहेगा और इसके लेफ्ट साइड में भी रोड है, मीन्स की कॉर्नर में ये हमारा रोड रहेगा। और हमारे घर की जो एंट्री होगी वो हमारे पास इसी मेन गेट से इसमें एंट्री होने वाली है। इसी मेन गेट से घर के अंदर हम एंटर करेंगे। बाकी फ्रेंड्स हमारा जो डिज़ाइन है, आप जो डिज़ाइन देख रहे हो स्क्रीन पे, एकदम मॉडर्न और लेटेस्ट ये हमारा डिज़ाइन है, लेटेस्ट हमारा मॉडल है। तो इसमें हमारा जो ग्राउंड फ्लोर है, ग्राउंड फ्लोर पे हमारे पास टू बी एच के और कार की पार्किंग रहेगी। फर्स्ट फ्लोर पे हमारे पास इसमें थ्री बी एच के विद बरामदे के साथ हमारा ये मॉडल है। तो अब हम चलते हैं सबसे पहले इसके ग्राउंड फ्लोर की तरफ। ये हमारे पास इसके ग्राउंड फ्लोर थ्री प्लान है। तो ग्राउंड फ्लोर पे आप देखेंगे कि हम अपने मेन गेट से जैसे ही इसमें एंटर करेंगे तो हमें यहाँ पर मिलेगी कार की पार्किंग। ये हमारी अपनी कार की पार्किंग होगी और यहाँ पर हमारे पास ये सेपरेट अपना स्टेयर्स का हमारा डिज़ाइन रहने वाला है। ये हमारे पास अपना यहाँ पे ये स्टेयर्स का हमारे डिज़ाइन रहने वाला है। यहाँ से हमारा हम अपने फर्स्ट फ्लोर के लिए यहाँ से अप करने वाले हैं। तो ये हमारे पास अपना सेपरेट हमारा स्टेयर्स रहेगा। घर के अंदर जाने के लिए जो हमारा मेन डोर है वो हमारे पास यहाँ से है। ये आपको जो डोर दिखाई दे रहा है इसी डोर से घर के अंदर एंटर करेंगे। तो इस डोर से जैसे ही इसमें एंटर करेंगे तो हमें फ्रेंड्स यहाँ पर मिलने वाला है ये लिविंग हॉल का डिज़ाइन। ये हमारे पास अपना लिविंग हॉल रहेगा और यहाँ पर मिलेगा हमें ये डाइनिंग हॉल का डिज़ाइन। ये हमारे पास अपना डाइनिंग एरिया रहेगा। तो हमारे पास इसमें लिविंग एरिया और डाइनिंग एरिया दोनों को इसमें हमने कंबाइंड रखा हुआ है। ये दोनों हमारे पास इसमें कंबाइंड रहेंगे। और यहाँ पर हमें मिलने वाला है किचन का डिज़ाइन। ये हमारे पास अपना किचन रहेगा। किचन के साथ में अपना स्टोर रूम रहने वाला है। ये हमारे पास अपना किचन के साथ स्टोर रूम रहेगा। स्टोर रूम में हमें यहाँ पर एक वेंटिलेटर मिलेगा। इसी टाइप से हमारे पास जो किचन है, किचन के अंदर भी यहाँ पर हमें एक विंडो मिलेगा। तो इस विंडो से ही हमारे अपने इस किचन का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये हमारे पास अपना किचन का फ्रेंड्स हमारा ये डिजाइन रहने वाला है। किचन के फ्रंट में ही हमें यहाँ पे डाइनिंग एरिया मिल रहा है और यहाँ पर हमें मिलने वाला है कॉमन हैंड वॉश। ये हमारे पास अपना कॉमन हैंड वॉश का ये हमारा डिजाइन रहेगा।
बैक साइड में फ्रेंड्स हमें यहाँ पर एक बेडरूम मिलेगा। ये हमारे पास अपना बैक साइड का बेडरूम रहने वाला है। ये जो हमारा बेडरूम है, इस बेडरूम में हमें यहाँ पर एक विंडो भी मिलेगा। तो इस विंडो से हमारा इस बेडरूम का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारे पास अपना बेडरूम का डिजाइन है। बेडरूम में आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर हमें एक बड़े साइज का हमें यहाँ पर विंडो भी मिल रहा है। तो ये हमारे पास अपना बेडरूम रहेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे पास बेडरूम से अटैच टॉयलेट मिलने वाला है। ये जो हमारा बेडरूम है, इस बेडरूम के साथ हमारा अटैच टॉयलेट रहेगा। और ये जो टॉयलेट है, इस टॉयलेट के अंदर हमारे पास से बाथिंग एरिया और टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर हमने कंबाइंड रखा हुआ है। टॉयलेट के बैक साइड में हमें यहाँ पर एक डक्ट मिलेगी। तो इसी डक्ट्स में आप देखेंगे कि हमारे पास एक वेंटिलेटर रहने वाला है, जो कि हमारे पास एक टॉयलेट का वेंटिलेटर रहेगा। तो इसी वेंटिलेटर से हमारे अपने इस टॉयलेट का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये फ्रेंड हमारे पास इस फ्लोर का सेकंड बेडरूम होगा। ये हमारा सेकंड बेडरूम होगा, जो कि हमारे पास है ग्राउंड फ्लोर का हमारा सेकंड बेडरूम है। और इस बेडरूम में हमें दो विंडो मिलेंगी, एक हमारे पास इसके लेफ्ट साइड में मिलने वाली है और एक मिलेगी हमारे पास फ्रंट साइड में। तो दोनों विंडो से हमारा इस बेडरूम का भी वेंटिलेशन यहाँ पे होता रहेगा। ये हमारे पास रहने वाला है फ्रेंड्स अपना कॉमन टॉयलेट का डिजाइन। ये हमारा अपना कॉमन टॉयलेट होगा। और ये जो टॉयलेट है, इस टॉयलेट के लिए फैमिली का कोई भी मेंबर इस टॉयलेट को यूज कर सकता है, या फिर कोई भी गेस्ट वगैरह आता है तो गेस्ट वगैरह भी इस टॉयलेट को यूज कर सकता है। इसमें हमारे पास बाथिंग एरिया और टॉयलेट सीट दोनों रहेंगे। यहाँ पर हमारे पास एक डक्ट भी रहेगा, जिससे हमारा इस टॉयलेट का भी वेंटिलेशन हमारा प्रॉपर तरीके से होता रहेगा। तो ये हमारे पास अपने ग्राउंड फ्लोर का थ्री प्लान है, जिसमें हमारे पास है two B H K with car की पार्किंग के साथ ये हमारा डिजाइन है। सेपरेट हमारा स्टेयर्स है। तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की तरफ। ये फ्रेंड्स हमारे पास इसके फर्स्ट फ्लोर थ्री प्लान है, जैसा आप देख सकते हैं ये हमारे पास अपना फर्स्ट फ्लोर है। तो फर्स्ट फ्लोर पे ये हमारे पास अपना स्टेयर्स रहेगा। तो स्टेयर्स से जैसे ही हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे आएंगे तो हमारे घर की जो एंट्री रहेगी वो हमारी इसी डोर से होगी। ये आपको जो डोर दिखाई दे रहा है, इस डोर से घर के अंदर एंटर करेंगे। तो इस डोर से जैसे ही इसमें एंटर करेंगे तो हमें यहाँ पर मिलेगा अपना लिविंग और डाइनिंग एरिया। ये हमारे पास अपना सेम एज it is जो हमारा ग्राउंड फ्लोर में था वही एरिया हमारे पास इसके फर्स्ट फ्लोर में रहने वाला है। बाकी बैक साइड का जो प्लान है वो हमारे पास कंप्लीट हमारा एज it is रहेगा, जो प्लान हमारे पास अपने ग्राउंड फ्लोर में था। जैसे आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर किचन का डिजाइन मिलेगा, यहाँ पर हमें एक बेडरूम मिलेगा, ये मिलेगा हमें अटैच टॉयलेट, यहाँ पर हमारे पास एक और बेडरूम मिलेगा और यहाँ पर हमें मिलने वाला है एक कॉमन टॉयलेट का डिजाइन। टॉयलेट के साथ में हमारा एक डक्ट रहेगा, जिससे इस टॉयलेट का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। और इसमें हमारे पास एक एक्स्ट्रा बेडरूम मिलने वाला है, मीन्स कि इसमें हमारा थर्ड बेडरूम हमें यहाँ पे मिलने वाला है। बेडरूम के फ्रंट में हमें यहाँ पर मिलेगा अपना एक बरामदे का डिजाइन। ये हमारा बरामदा होगा, जो कि हमारे पास एक बेडरूम के फ्रंट में ही ये हमारे पास अपना बरामदे का डिजाइन है। तो ये हमारे पास अपना थ्री डी में प्लान है, जो कि इसके फर्स्ट फ्लोर का थ्री डी प्लान है। इसमें हमारे पास थ्री बी एच के विद बरामदे के साथ ये हमारा बहुत ही शानदार हमारा मॉडल है, बहुत ही शानदार हमारा प्लान है। तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं इसके सेकंड फ्लोर की तरफ।
ये फ्रेंड्स हमारे पास अपने सेकंड फ्लोर का थ्री प्लान है। तो सेकंड फ्लोर पे आप देखेंगे कि जो हमारा थ्री में हमने इसको जो प्लान किया हुआ है वो हमारा एज इट इज प्लान है। जो हमारे पास अपने ग्राउंड फ्लोर में था वही प्लान हमारे पास एज इट इज इसके फर्स्ट फ्लोर में भी मिलने वाला है। आप इसको बहुत अच्छे से आप देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर फ्रंट में बरामदा मिल रहा है। ये हमारे पास अपना सेपरेट स्टेयर्स है। यहाँ पर हमारा लिविंग और डाइनिंग एरिया है। ये हमारा बेडरूम है। ये किचन का डिजाइन है। बैक साइड में दो बेडरूम है, दोनों बेडरूम के जस्ट बीच में एक हमारा टॉयलेट है। टॉयलेट हमारे पास इस वाले बेडरूम से अटैच रहेगा और यहाँ पर हमें बैक साइड में एक डक्ट मिल रहा है जो कि हमारे पास से नीचे तक हमारा ये डक्ट जाएगा। तो ये हमारा अपना सेकंड फ्लोर का हमारा थ्री में प्लान है जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और ये हमारे पास फाइनली एलिवेशन डिज़ाइन है जो कि मैं आपको ऑलरेडी बहुत अच्छे से बता चुका हूँ। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारा जो फिनिशिंग है एलिवेशन में, ये हमारे पास इसमें इसमें स्टोन का यूज किया हुआ है, मीन्स की पत्थर की फिनिशिंग दी हुई है। या फिर आप इस स्ट्रक्चर में टाइल का यूज करना चाहें तो आप टाइल का इसमें यूज कर सकते हैं। ये आप जो देख रहे हैं पूरा जो हाइट में जा रहा है, ये हमने इसमें टाइल की फिनिशिंग दी हुई है। ये आप जो देख रहे हैं एच पी एल सी टाइप का जो टेक्सचर देख रहे हैं, ये हमारे पास इसमें टाइल की फिनिशिंग है। यहाँ पर हमारे पास है सी एन सी कटिंग में ये हमारा जाली का डिजाइन रहेगा। ये हमारे पास इसमें चैनल्स का हमने इसमें यूज किया हुआ है। ये हमारे पास इसमें एम एस के चैनल्स रहेंगे। बाकी हमारे पास यहाँ पर टाइल की फिनिशिंग रहने वाली है। ये हमारे पास इसमें टाइल की फिनिशिंग रहेगी। ये हमारे पास इसमें एम एस की रेलिंग का हमारा डिजाइन है। ये हमारे पास एम एस की रेलिंग है। यहाँ पर हमारे पास ये ग्लास की रेलिंग का डिजाइन रहेगा और ये भी हमारे पास इसमें ग्लास की रेलिंग का ही हमारे पास इसमें डिजाइन रहेगा। तो कुछ इस तरीके से ये फ्रेंड्स हमारा अपना थ्री डी में मॉडल है। तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं इसके मैप की तरफ। ये फ्रेंड्स हमारे पास मैप रहेगा जो कि इसके ग्राउंड फ्लोर का और फर्स्ट फ्लोर का, दोनों ही फ्लोर का ये हमारा मैप है। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे पास जो इसमें एंट्री है वो हमारे पास यहाँ से रहेगी। ये हमारी मेन एंट्री है। मेन एंट्री से जैसे इसमें एंटर करेंगे तो हमें यहाँ पर पार्किंग मिल रही है। ये हमारे पास अपनी पार्किंग होगी। पार्किंग हमारे पास है seven feet nine inch by fourteen feet की। ये हमारे पास अपनी पार्किंग है और यहाँ पर हमारे पास एंट्रेंस रहेगा जिसमें हमारे पास थ्री स्टेप रहेंगे। थ्री स्टेप को अप करके हम अपने इस लिविंग एरिया में आएंगे। लिविंग एरिया हमारे पास ये fourteen feet by twelve feet का ये हमारे पास अपना लिविंग एरिया है। यहाँ पर हमारे पास अपना ये स्टेयर्स का डिजाइन रहेगा eleven feet seven inch by seven feet का। ये फ्रेंड्स हमारा स्टेयर्स हमारे यहाँ पर रहने वाला है। यहाँ पे फ्रेंड्स यदि आपको इसमें पूजा का स्पेस रखना है तो आप इस वाले कॉर्नर पे यहाँ पे आप अपना पूजा का स्पेस रख सकते हैं। और यहाँ पर हमारे पास रहेगा किचन का डिजाइन। किचन के साथ हमारा स्टोर रूम रहेगा। स्टोर रूम हमारे पास है seven feet eight inch by four feet का रहेगा। किचन हमारे पास है seven feet eight inch by seven feet का रहने वाला है। ये हमारे पास अपना बेडरूम रहेगा ten feet six inch by twelve feet का। ये फ्रेंड्स हमारा बेडरूम होगा। यहाँ पर भी हमें एक बेडरूम मिलेगा जो कि ये भी हमारे पास ten feet six inch by twelve feet का ये हमारा बेडरूम होगा। ये जो हमारा बेडरूम है इस बेडरूम से अटैच टॉयलेट रहेगा four feet six inch by six feet का हमारा पास ये अटैच टॉयलेट रहेगा। और टॉयलेट के बैक साइड में हमें मिलेगा डक्ट का डिजाइन जो कि four feet nine inch by two feet का ये हमारे पास अपना डक्ट रहेगा।
यहाँ पर फ्रेंड्स हमें मिलेगा अपना कॉमन टॉयलेट का डिजाइन जो कोई seven feet by six feet का हमारा कॉमन टॉयलेट है। और कॉमन टॉयलेट के अंदर ही हमें यहाँ पे डक्ट मिलेगा two feet six inch by two feet six inch का ये हमारा अपना डक्ट रहेगा। और यहाँ पर हमें मिलेगा वॉशिंग एरिया, मीन्स कि हमारे पास ये हैंड वॉश के लिए हमारा यहाँ पे कॉमन बेसिन रहने वाला है। और यहाँ पर हमारे पास ये पूजा का स्पेस रहेगा। इस कॉर्नर में आप इसमें एडजस्टेबल जो हमारा टेम्पल होता है या फिर हमारा जो मॉड्यूलर टाइप का जो टेम्पल आता है मार्केट में, आप उसको परचेज करके यहाँ पर इसको सेट करा सकते हैं। तो ये हमारे पास अपने ग्राउंड फ्लोर का प्लान है जो कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और ये हमारे पास अपने फर्स्ट फ्लोर का हमारा प्लान है। तो इसमें आप देखेंगे तो ये फ्रेंड्स हमारे पास इसके फर्स्ट फ्लोर का और सेकंड फ्लोर का ये हमारा प्लान है जो कि हमारे पास सेम रहेगा। जो हमारे पास इसके फर्स्ट फ्लोर का है वही प्लान एज इट इज़ हमारे सेकंड फ्लोर में भी रहेगा। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारा स्टेयर्स है eleven feet seven inch by seven feet का हमारा स्टेयर्स है। और ये जो हमारी लैंडिंग है ये हमारे पास तीन फीट सिक्स इंच वाइड की ये हमारी लैंडिंग रहेगी। तो टोटल हमारे पास जो स्पेस रहने वाला है ये आप जो देख रहे हैं इसमें, ये हमारे पास इसमें फिफ्टीन फीट वाइड का हमारे पास ये कंप्लीट स्पेस रहने वाला है। ये आप देख सकते हैं इसमें फिफ्टीन फीट वन इंच का ये हमारे पास अपना स्पेस है। और यहाँ पर हमारे पास ये अपना लिविंग हॉल रहेगा fifteen feet one inch wide twelve feet का ये हमारे पास अपना लिविंग हॉल है। फ्रंट में ये हमारा बरामदा है eleven feet nine inch by ten feet nine inch का ये फ्रंट हमारा बरामदा है। यहाँ पर हमारा बेडरूम रहेगा जो कि eleven feet by eleven feet का ये हमारा बेडरूम है। यहाँ पर हमारे पास एक किचन का डिजाइन है seven feet eight inch by seven feet का हमारा किचन रहेगा। यहाँ पर भी हमें एक बेडरूम मिलेगा जो कि ten feet six inch by twelve feet का हमारा बेडरूम है। और इस बेडरूम के साथ हमारा अटैच टॉयलेट रहेगा four feet nine inch by six feet का ये हमारा अटैच टॉयलेट रहेगा। टॉयलेट के बैक साइड में हमें एक डक्ट मिल रहा है जो कि four feet nine inch by two feet का हमारे पास यहाँ पे डक्ट रहने वाला है। और ये हमारे पास एक बेडरूम और मिलेगा जो कि ten feet six inch by twelve feet का हमारा बेडरूम होगा। यहाँ पर हमें मिल रहा है कॉमन टॉयलेट का डिजाइन जो कि seven feet by six feet का हमारा कॉमन टॉयलेट है। और कॉमन टॉयलेट के अंदर हमारे पास एक डक्ट रहेगी जो कि two feet six inch by two feet six inch की हमारे पास एक डक्ट रहेगी। और यहाँ पर हमें मिलेगा अपना एक वॉशिंग एरिया, मीन्स कि हैंड वॉश के लिए आपको यहाँ पे अपना बेसिन लगाना है तो आप इसमें बेसिन ऐड करा सकते हैं। तो ये हमारे पास अपना ग्राउंड फ्लोर का, फर्स्ट फ्लोर का और सेकंड फ्लोर का ये हमारा प्लान है। फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर हमारे पास बिल्कुल एज इट इज़ सेम रहने वाले हैं। तो ये हमारे पास अपना प्लान रहेगा जो कि हमारे पास नक्शा है। तो नक्शा ये फ्रेंड्स आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। और ये हमारे पास इसका जो एलिवेशन डिजाइन है, एलिवेशन डिजाइन आपको ये कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। तो फ्रेंड्स फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद आपकी वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लानिंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।